तो लगातार बैक टू बैक बढ़िया तरीके से विन करने के बाद में टीएनपीएल के अब स्वागत है आप सबका एक और मैच में। आज का भी टीएनपीएल विन करना है ना, तो वीडियो को आखिर तक देखना, क्योंकि भाई जो भी लोग देख रहे हैं अभी तक 18 में से 17 मैचेस हो चुके हैं। एक्चुअली ये वाला 18वां मैच है। अभी तक अपन ने 17 में से एक तरीके से मान के चलो कि 80 percent, eighty percent, seven to eighty percent matches अपन ने विन किए, तो देख लो कितना बढ़िया प्रॉफिट है। और वीडियो देख के तो मैं बोलूँगा और बेहतरीन टीम बन रही है, बहुत सारे लोगों ने मिनी ग्रैंड लीग विन किया है। अब चाहे आप कल की ही जो वीडियो की टीम जो मैंने बताई थी वही उठा कर देख लो, ठीक है, जो टीएनपीएल में आपको बताया था सेकंड मैच में, तो ज़बरदस्त गई है। तो वीडियो को आखिर देखना, आखिर तक देखना ज़रूरी है। आपको सभी प्लेयर्स के बारे में पता चल जाता है, आपको बॉलर्स के बारे में पता चल जाता है, कौन कब ओवर डालेगा, कौन कितने डालेगा, सारी चीज़ें, ठीक है। तो आखिर तक देखना सबसे ज़रूरी है। और बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, वही नहीं करते हो तुम, ठीक है, फ़ायदा उठा ले तो वीडियो देख के, बट लाइक नहीं करते तो वो भी कर दिया करो, ताकि मेरे को पूरा मोटिवेशन मिलता रहे। एक ही दिन में दो दो तीन तीन मैचेस कवर करना आपको पता है कितना मुश्किल काम है, बट आप जब लाइक कर दोगे तो मैं बोलूँगा वो काम मेरे लिए फिर आसान हो जाएगा, ठीक है। तो लाइक करना ना भूलना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, पहली बार चैनल पर आए हो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और हाँ, Telegram चैनल जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया हुआ है, बहुत कुछ मिस कर रहे हो, तो फटाफट जाके Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, जहाँ देखोगे वहाँ लिंक मिल जाएगा, बस जाके ज्वाइन करना आपका काम है, तो जल्दी से जाओ। बाकी बात करें देखो अपने मैच की, तो Chepauk super Gillies versus CHM Madurai Panthers के बीच में मैच होने वाला है। 7:15 है इस मैच की डेडलाइन। सलेम में जो मैच खेला जाएगा। अब देखो ये ग्राउंड ना थोड़ा सा एक मैं बोल सकता हूँ कि दो तरफा रहा है, ठीक है। एक दिन मैच हुआ, इसमें दोनों टीम बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीत गई। एक दिन मैच हुआ, इसमें दोनों टीम जो है वो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीत गई। दो दो मैचेस हुए थे ना, क्योंकि अभी दोनों दिन में। बाकी ओवरऑल यहाँ पर 13 में से 6 बैटिंग फर्स्ट ने, 7 जीते यहाँ से बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। अब आप ये दोनों मैचेस देखो, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ये पिच ना थोड़ी सी अनएक्सपेक्टेड आज के लिए परफॉर्मेंस दे सकते हैं, ठीक है। तो ये एक समझ कर चलना कि मे बी यहाँ पर टारगेट चेज ना हो पाएगा, ठीक है, जैसा अभी पिछले दिन में देखने को मिला, जैसा ही 25 जून को जो मैच हुआ था, मतलब कल ही जो मैच हुआ, दोनों ही इवन आईटीटी की टीम ने 200 टारगेट बन, 200 बना दिए थे भाई, 201 बना दिए। लाइका का तो चलो देखा जाए, उनके पास में तो ऐसे बैटर्स है जो 200 बना सकते हैं, यहाँ आईटीटी की टीम ने बना दिए 201, जो अभी तक कुछ ज़्यादा खास कर नहीं पाए थे। दूसरी चीज़, पेसर्स को थोड़े से ज़्यादा विकेट यहाँ पर मिले हैं। वैसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा था स्पिनर से, बट पेसर्स को थोड़े ज़्यादा विकेट अभी मिल रहे हैं। 7 विकेट इस मैच में भी था, 7 विकेट इस मैच में भी था। स्पिनर्स की बात की जाए, 3 विकेट अभी शाम वाले मैच में मिले थे और 7 विकेट यहाँ से दिन वाले मैच में मिले थे स्पिनर्स को। हालांकि आज के लिए तो एक ही मैच है। अब देखो इस 25 जून को दोनों मैच हाई स्कोरिंग हुए, दोनों टीम जो वो बैटिंग फर्स्ट करने वाली जीत गई। 24 जून को जो मैच हुए लो स्कोरिंग मैच हुआ था, दोनों टीम चेज करने वाली विन कर गई थी। बाकी यहाँ से पेसर्स की बात करें, ओवरऑल 4 मैचेस में 15 विकेट पेसर के हैं फर्स्ट इनिंग में और 11 विकेट है सेकंड इनिंग में। स्पिन की बात की जाए, पहले इनिंग में 11 विकेट, सेकंड इनिंग में 9 विकेट देखने को मिलते हैं। ओवरऑल पेसर्स के विकेट आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं यहाँ से।
अब आते हैं प्लेइंग 11 के ऊपर कि चेपक की तरफ से जो प्लेइंग 11 है वो यहाँ से क्या रह सकती है। तो प्लेइंग 11 की जो हम यहाँ से बात करें तो आपको जगदीशन ओपन करते हुए दिखेंगे। आपको पता है जगदीशन उतनी बेहतर फॉर्म में इस सीजन में तो नहीं है जैसा वो रहता है, ठीक है, जैसा वो टीएनपीएल में परफॉर्मेंस देता है वैसा तो नहीं है, बट हाँ एज अ सेफर साइड रखकर चल सकते हो। प्रदोष रंजन पोल अपन ने पिछले में भी ड्रॉप किया था, इसमें भी कर सकते हो। लगातार 3 मैच भाई हो चुका है फ्लॉप यहाँ से। उसके बाद में अगर देखा जाए तो बाबा अपराजित, ये तो सीवीसी मटेरियल बनता है सीधा सीधा। अभी तक हर मैच में ही मैं बोल सकता हूँ कि अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। इस एक मैच को छोड़ दूँ तो हर मैच में आपको उनकी तरफ से बढ़िया जो रन है वो देखने को मिलते हैं। पिछले 2 मैचेस में तो 70 प्लस बना चुके हैं, साथ ही साथ इसमें एक ओवर डालता था, इसमें ओवर डाले बट विकेट इनको नहीं मिले, ठीक है। बाकी उसके बाद में यहाँ से संजय यादव है। अब ज़्यादा कुछ खास संजय यादव कर तो नहीं रहे, बट कुछ कुछ ऐसे प्लेयर होते हैं जो परफॉर्मेंस ना भी दे तो भी सेफ जाने के लिए रखना पड़ता है। तो संजय यादव का नाम ना उस प्लेयर के लिस्ट में आता है, क्योंकि ये क्या है भाई, ये प्लेयर अच्छा है, अभी चाहे रन वगैरह नहीं बना रहा हूँ क्योंकि पिछले 3-4 मैच से कुछ नहीं किया है। पहले मैच में 31 बनाए थे, वो भी इतनी नो डाउट मिली, इतनी नो बॉल्स मिली थी। बाकी उसका लिए 22, 2, 3 और 15 का स्कोर रहा है। तो बैटिंग से उतना कुछ खास किया नहीं है, बट ये वो है भाई जो रन्स बना सकता है अगर मौका मिल गया तो, साथ ही साथ एक्सपीरियंस भी है। दूसरी चीज़ बॉलिंग भी डाल सकता है, बॉलिंग का कोई भरोसा नहीं है, बिल्कुल अनप्रेडिक्टेबल है बॉलिंग। इन मैचेस में कराई थी, अब देखोगे तो इन 2 मैचेस में नहीं कराई है, तो बॉलिंग अनप्रेडिक्टेबल है, तो लेना आपके लिए एक सेफ चॉइस रहेगा यहाँ पर, ठीक है। बाकी उसके बाद में यहाँ से हरीश कुमार है जो कि शुरुआत में ओवर डालते, पिछले मैच में एक ही डाला था, बट नॉर्मली आपको 2 से 3 ओवर डालते हुए दिख जाते हैं। 2 ओवर शुरुआत में डालते हैं और कहीं ना कहीं एक ओवर मिडल में या डेथ में डालकर जाते हैं, ठीक है। तो हरीश कुमार ले सकते हो। बाकी बैटिंग से भी आपको पता है हिटिंग अच्छी कर लेते हो, रन वगैरह बना सकता है बैटिंग से भी, और हर मैच में बना भी रहा है, 15-20 रन तो हर मैच में देखने को मिल जाते हैं इनकी तरफ से। बाकी उसके बाद में शशि देव बहुत नीचे आ रहे हैं, तो लेने का ज़्यादा फायदा रहेगा नहीं। उसके बाद में आपको यहाँ से मथन कुमार देखने को मिलते हैं, है तो ये विकेट कीपर, और पिछले मैच में इनको खिलाया गया, 3 रन बनाए थे, बट बहुत नीचे है तो अपने लिए उतने यूजफुल नहीं बनते, ठीक है, टीम में रखने के लिए। उसके बाद में यहाँ से लोकेश राज है, एक विकेट निकाला। बाकी यहाँ से सिलाम्बर समय इनके नाम भी एक विकेट रहा था। राहिल शाह पिछले मैच में विकेटलेस गए थे, बट भूलना मत उससे पहले अच्छे विकेट निकाले हैं राहिल शाह ने, तो ऐसा नहीं है कि राहिल शाह पिछले मैच विकेटलेस थे तो सीधे ड्रॉप कर दो, वो चीज़ नहीं करके चलनी है। और राहिल शाह पावर प्ले में भी बॉलिंग करते हैं, जहां से विकेट मिलने के इनके चांस बन जाते हैं, ठीक है, शुरुआती ओवर्स में ही। बाकी सिलाम्बर भी रख सकते हो, दोनों ही लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। उसके बाद में रामलिंगन रोहित, इस बंदे से ओवर ही पूरे नहीं कराए जा रहे। देखो 3 मैचेस ऐसे जिसमें 2-2 ओवर डाले, तीनों में विकेट नहीं मिला। एक मैच ऐसा है जिसमें 3 ओवर या 4 ओवर इसने डाले थे, मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है, 3 या 4 ओवर डाले थे, बट यहाँ पर उनको 2 विकेट मिले थे। तो रामलिंगन रोहित का तो पूरा है भाई, ओवर मिलेंगे तो विकेट निकाल लेगा, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना हो तो कर लेना रामलिंगन रोहित को। स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्की बनेगा कि अगर वापस से ओवर नहीं दिए तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है, स्मॉल लीग की टीम में। तो ये है चेपक सुपर गिलीज की तरफ से जो पूरी एक प्लेइंग 11 यहाँ से निकल कर आती है।
अब आपको बेंच प्लेयर और इनका जो इंपैक्ट प्लेयर है वो और बताता हूँ। देखो इंपैक्ट प्लेयर में ये रोके भास्कर को खिलाते हैं, पिछले मैच में इन्होंने भी चार ओवर डाले और एक विकेट इन्होंने यहाँ से निकाला था। उसके अलावा बात की जाए इनके पिछले परफॉर्मेंस की तो इनसे भी ओवर पूरे नहीं कराए जा रहे थे। पहले मैच में इन्होंने दो ओवर में दो विकेट निकाले, बट उसके बाद में जो दो मैच खिलाए और भी पूरे नहीं डाले और विकेट भी इनको नहीं मिले। उसके बाद में यहाँ से आता है संतोष शिव, अब इनको भी खिला कर देख लिया, कुछ ज़्यादा खास इन्होंने किया नहीं। बाकी उसका बाद विजू अरुल को तो भाई इन्होंने एक एक ओवर ही डलवाया जिसमें उसको मार पड़ गई तो बैठा दिया गया। बाकी बॉलिंग भी काफ़ी ज़्यादा लेट ही मिली थी। उसके बाद में यहाँ से राजगोपाल सतीश है और उसके बाद में बी ए एपन है, सत्ताईस मैच में अड़तीस विकेट है। आरसीबी है, परफॉर्मेंस देख सकते हो चार मैच का एक चौंसठ तीस और पंद्रह का स्कोर है। बाकी डोमेस्टिक का अगर हम देखते हैं तो फिफ्टी फोर का एवरेज यहाँ से आरसीबी का रहता है। I think मथन कुमार की जगह ना सीबी ज़्यादा बेटर चॉइस रहेंगे टीम के लिए अगर टीम खिलाती है तो। बाकी अगर उसके बाद में ओवर्स की बात की जाए भाई और किस किस ने डाले हैं और कितने डाले थे, क्योंकि आपको भी सवाल रहता है ना कि डेथ में कौन डालेगा शुरुआत में। देखो इनके ना शुरुआत का बिल्कुल एकदम सॉर्टेड है, हरीश कुमार, रोहित और राहिल शाह, ये तीन बॉलर है जो कि पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं, ठीक है। अब यहाँ से ऐसा भी हो सकता है कि भाई चार ओवर लगातार हरीश कुमार और रामलिंगन रोहित से डलवा दिए जाए, जैसे कि एक ओवर पहला हरीश ने डाला था क्योंकि इस मैच में एक ही ओवर बॉलिंग कराई थी, दो रोहित ने कराए थे जो कि पावर प्ले में डाले, ठीक है। राहिल शाह आप देखोगे तीसरा और सातवां ओवर डाला, पावर प्ले में हरीश कुमार, रोहित और राहिल शाह देखने को आपको मिल जाएंगे। मोस्ट प्रोबेबली हरीश कुमार और रोहित देखने को मिलेंगे, बट हो सकता है राहिल शाह से भी कराई करा दी जाए क्योंकि इन्होंने एक दो मैचेस में कराई है पावर प्ले में बॉलिंग। उसके अलावा यहाँ से रोकी और अपराजीत जो है ये डालेंगे भाई मिडल ओवर, ठीक है। सिलाम रसन भी कहीं ना कहीं मिडल ओवर आपको डालते हुए दिखेंगे, बट पिछले मैच में इनके पास में पेसर्स तो दो ही थे, तो भाई जो डेथ में थी बॉलिंग वो भी स्पिनर्स ने ही कराई थी कहीं ना कहीं, तो ये एक चीज़ रही थी। तो ये है भाई पूरा चेपक सुपर गिलीज की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन बॉलर्स हैं। आज के लिए क्या हो सकता है, हरीश कुमार आपको दो से तीन ओवर डालते हुए दिख सकते हैं, रामलिंगन रोहित की कोई गारंटी नहीं है, दो डालेगा चार डालेगा। राहिल शाह पूरे चार ओवर आपको डालते हुए दिख जाएंगे। रोकी का भी कोई भरोसा नहीं है, दो ओवर डलवाए जाते हैं कि चार ओवर डलवाए जाते हैं इनसे। अपराजीत पूरे चार कर सकते हैं, सिलाम्बरसन पूरे चार आज के लिए ओवर डाल सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं अपना नेक्स्ट निकलकर जो कि रहने वाली टीम कौन सी, सीएचएम मदुरई पैंथर्स इधर से। अब सीएचएम मदुरई पैंथर्स की बात करें तो भाई यहाँ से सी हरि निशांत ओपन कर रहे हैं। पिछले मैच में ये भी जीरो पर गए थे, बट उससे पहले की जो दो तीन इनिंग है वो इन्होंने काफ़ी सही खेली है। उसके अलावा वी आदित्य को उन्होंने मौका दिया पिछला मैच में, आठ सत्रह छब्बीस जीरो दस का इनके तरफ से जो है स्कोर रहा है सिर्फ, मतलब ज़्यादा कुछ बहुत बढ़िया काम तो इन्होंने नहीं करके दिखाया। बट एक चीज़ आज के लिए रहेगी, देखो टीम बनाते वक्त आपको पता भी चल जाएगी, जहाँ पर आपको तीन बैटर्स लेना कंपलसरी है, मतलब तीन से आप कम नहीं ले सकते, तो वहां पर आपको वी आदित्य को लेना मजबूरी बनेगी, ठीक है। समझ लो कि वी आदित्य ना चाहते हुए भी आपको रखना पड़ेगा। बट जहां पर ऐसा हो कि भाई जहां पर एक बैटर मिनिमम है कि मतलब एक ही आप लोगे तो काम चल जाएगा, तो वहां पर तो आपके पास में ऑप्शन है हरी निशांत और यहाँ से संजय यादव रखने का, फिर आदित्य को मिस कर सकते हो, ठीक है। बाकी उसका बाद में यहाँ से कौशिक है, ये बैटिंग बॉलिंग पिछले दोनों मैचेस में दोनों कर रहे हैं और दोनों अभी के लिए ठीक ठाक रही है। पिछले मैच में एक विकेट में मिला, उससे पहले और कराया था विकेट नहीं, बैटिंग इन्होंने दोनों में की है, ठीक ठाक रन वगैरह बना दिए, तो Kaushik as a safer side आपके पास में जरूर बनते हैं, सेफ पिक आपके पास में जरूर बनेंगे ये। उसके बाद में स्वप्निल सिंह, अब दो मैचेस लगातार फ्लॉप होने के बाद में फाइनली इन्होंने भी कुछ किया, ओवर दो ही डाले थे, रन बनाए पच्चीस, तो मतलब ओवरऑल पॉइंट्स वगैरह ये आपको ठीक दे गए थे। जहां तक मेरे को याद है इन्होंने तकरीबन पचास से साठ पॉइंट दिए थे, उससे ऊपर दिए थे। और बाकी उसके बाद में के दीमन लिंगेश है, बैटिंग ऑर्डर का कोई भरोसा नहीं है, तो स्मॉल लीग के लिए तो बिल्कुल चॉइस नहीं बनता है। वॉशिंगटन सुंदर एकदम ही नील बटे सन्नाटा चल रहा है वॉशिंगटन सुंदर का, तो ना विकेट मिल रहे हैं ना कुछ। अब तक भाई ने कुल मिलाकर पूरे टीएनपीएल में जितने मैचेस खेले सब मिलाकर ना सिर्फ अब तक पचास फैंटेसी पॉइंट्स दिए। समझ रहे हो तुम कितने मैचेस अब तक वॉशिंगटन सुंदर ने खेले इस टीएनपीएल में, कुल मिलाकर अब तक पचास फैंटेसी पॉइंट्स हुए इनके टोटल बता रहा हूँ, एक मैच के नहीं। मैं कुछ ज़्यादा खास कर नहीं रहे, बट टीम में सुंदर है, वही है कि भाई कोई कोई प्लेयर होता है जो सेफ साइड, जो सेफ जाने के लिए रखना तो पड़ता है, चाहे आउट ऑफ फॉर्म चल रहा हो, ठीक है। तो वही है सुंदर का, रख सकते हो। सीवीसी बनाने से पहले थोड़ा सोच लेना। बाकी उसका बाद में यहाँ से लोकेश्वर है, इनको खिलाया गया पिछले मैच में, बैटिंग से इन्होंने ज़्यादा कुछ खास नहीं किया हुआ है, स्पेशली रिसेंट के जो पाँच छः मैचेस है उससे पहले ज़रूर चालीस छब्बीस बीस का इनका स्कोर है। बाकी बैटिंग में भी काफ़ी ज़्यादा नीचे है, तो इतना ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी नहीं। बाकी मुरुगन अश्विन है, दो विकेट इन्होंने फाइनली पिछले मैच में निकाले, फॉर्म तो इनके भी खराब चल रही थी अदरवाइज, बट पिछले में ज़रूर चले है। उसका बाद पी सरवनन को खिलाया गया, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, दो ही ओवर डलवाए गए थे, एक विकेट निकाला। उससे पहले इन्होंने चार मैचेस खेले जिसमें तीन विकेट्स हैं इनके। बाकी यहाँ से वी गौतम, अब मैं आपको ऑलरेडी बोला था कि इन इस टीम के पास में ना दो अच्छे लेफ्ट आर्म पेसर्स है, एक तो वी गौतम और एक यहाँ से गुरजपनीत सिंह, और दोनों ने कुल मिलाकर पिछले मैच में निकाले हैं पांच विकेट, तो दोनों ही लेफ्ट आर्म पेसर आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। अब आपके पास में एक ऑप्शन रहेगा, देखो टीम बनाते वक्त मैं आपको ऑलरेडी साथ साथ बता के चलता हूँ आपको क्या दिक्कतें आने वाली है, अब किस प्लेयर में कंफ्यूज होने वाले हो। जब आप टीम बनाओगे ना तो आपके पास में एक जरूर आएगा कि मुरुगन अश्विन रखे, सरवनन रखे या फिर गौतम को रखकर चले, ठीक है। गुरजपनीत तो भाई दोनों मैचेस में तीन तीन विकेट निकाले तो बनता है लेना शुरुआती ओवर्स में, ठीक है। और ऐसा कोई चेपक सुपर गिलीज की ओपनिंग नहीं है कि विकेट नहीं गिरेंगे, कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पार्टनरशिप नहीं है उनकी भी, तो गुरजपनीत तो लेना इंपॉर्टेंट बनता है। अभी तक बॉलिंग भी अच्छी करा रहा है, शुरुआत में नई बॉल के साथ में डालेगा। अब बात आती है शरवनन का भरोसा नहीं है, ओवर पूरे दिए जाए या ना दिए जाए। ओवर जो पूरे कराने के चांसेस है वो है गौतम के और यहाँ से मुरुगन अश्विन के, दोनों में से किसी एक को ले सकते हो। अब किसी को भी रख लेना, मैं दोनों अभी के लिए बेस्ट मान के चल रहा हूँ, ठीक है। बात आती है अब नेक्स्ट निकलकर इनके बेंच प्लेयर, तो उनकी बेंच ही बहुत बड़ी है इस टीम के ना, सीएचएम के पास में बहुत सारे बेंच प्लेयर है। स्पेशली अभी कुछ अलग ही चल रहा है कि भाई बाहर से भी स्क्वाड में प्लेयर आए जा रहे हैं, ठीक है। पहले जो स्क्वाड अनाउंस हुआ था वो छोटा था, बट अभी प्लेयर्स ऐड हुए रहे हैं, अलग से ही कहीं भी निकल आते हैं, तो उनका कोई भरोसा नहीं है उस चीज़ का, ना कोई प्रॉपर न्यूज़ आती है उससे पहले। बाकी इनके सीएचएम मदुरै पैंथर्स के जो बेंच में है, डी सुधर है, दो मौके मिले थे, कुछ ज़्यादा खास कर नहीं पाए। देव राहुल भी हालांकि काफ़ी कंसिस्टेंट है, एक एक विकेट के साथ में, ज़्यादा नहीं। उसके बाद में यहाँ से बालू सूर्य है, विकेट निकाले ना निकाले बालू सूर्य का तो वो चल रहा है अभी के लिए, भाई को मौका मिलता नहीं है। बाकी बॉलर ठीक है, ज़्यादा विकेट भी निकाल सकता है, गुच्छे में भी विकेट निकाल सकता है ये, ठीक है। बाकी उसके बाद में एस कार्तिक है, इनको मौका मिला तो इन्होंने कुछ किया नहीं, अब इनकी जगह पर एस लोकेश्वर को खिलाया जा रहा है। बाकी उसके बाद में अजय कृष्णा है जो कि ठीक ठाक बॉलर है, कंसिस्टेंट नहीं है बट हाँ विकेट वगैरह बीच बीच में निकाल लेता है। सिजीत चंद्रन इनके पास में एक अवेलेबल रहेंगे, ज़्यादा अच्छा फॉर्म तो पिछला है नहीं। उसके बाद में यहाँ से आयुष है, छः मैच में तीन सौ उनतालीस रन छप्पन के एवरेज है।
डोमेस्टिक में मैं आपको बता दूं, बाकी क्रिस जैन का कोई भी रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है। एंटन एंड्रू सुभिक्षण की बात की जाए तो इन्होंने काफ़ी सही ऑलराउंड परफॉर्मेंस दिखा रखा है। और उसके बाद में आते हैं श्री अभिषेक, जो कि as a impact player team में खेल रहे हैं। पिछले मैच में बनाए थे बत्तीस और उससे पहले इन्होंने बनाए एक रन। तो ये है सीएचएम की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर अभिषेक आएंगे, ठीक है, इधर से। अब अगर ओवर्स की बात की जाए तो आपको पता है कि शुरुआती ओवर जो है वो यहाँ से वी गौतम और गुरजपनीत डालते हैं, जिसमें गुरजपनीत जो है दो ओवर तो भाई शुरुआत के डालते हैं, दो ओवर ये डेथ में डालते हैं। बट अगर शुरुआती ओवर में इन्होंने भाई दो विकेट निकाल लिए, मतलब पहले दो ओवर में इन्होंने दो विकेट निकाल लिए, तो इन्हीं से पावर प्ले में तीसरा ओवर भी कराया जा सकता है, मतलब पहला, तीसरा और पांचवा ओवर। उसके बाद में यहाँ से वी गौतम है, जिन्होंने पिछले मैच में दो दशमलव चार बॉल डाली थी, जिसमें पहला ओवर इन्होंने दूसरा डाला, उसके बाद के जो दोनों ओवर थे वो डेथ में थे, मतलब डेथ की बॉलिंग तो गुरजपनीत और यहाँ से भी गौतम नहीं की थी पिछले मैच में। उसके बाद में यहाँ से सुंदर है, चार ओवर डाले एक पावर प्ले में, बाकी उसके बाद में मिडल ओवर डाले आठवां दसवां बारहवां ओवर, विकेट वगैरह इनको मिले नहीं थे। पी शर्मा ने दो ओवर डाले, पांचवा और चौदहवां, बाकी स्वप्निल सिंह ने भी दो डाले, एक छठा ओवर एक पंद्रह ओवर। मतलब पावर प्ले में अगर देखा जाए तो पांच बॉलर्स यूज कर दिए थे इस टीम ने, जो कि ज़्यादा अच्छी कप्तानी की निशानी है नहीं। बाकी मुरुगन अश्विन ने चार ओवर डाले, सात नौ ग्यारह तेरह, इनका तरफ से पूरा एकदम मिडल ओवर का क्वार्टर रहा था। उसके बाद में कौशिक है जिनको सोलह ओवर दिया गया था। तो ये है कहानी। अब देखो शुरुआत में गुरजपनीत और गौतम डालेंगे और डेथ में भी यही दोनों डालने वाले हैं। मिडल के ओवर की बात की जाए और सुंदर आपको हो सकता है शुरुआत में देखने को मिल जाए, ठीक है, पावर प्ले में एक से दो ओवर ये डालते हुए दिख सकता है। सुंदर का कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि अगर इसने पहला ओवर आया पावर प्ले में डालना, पहला ओवर अच्छा डाल दिया तो दूसरा भी डालेगा, <laughs> ये एक चीज़ रहती है। और पहले में रन पड़ गए तो फिर भरोसा ही नहीं है कि भाई चार ओवर भी डलवाएंगे कि नहीं डलवाएंगे इससे, ठीक है, ये एक चीज़ रहती है। बाकी तो सब मिडल ओवर में डालने वाले हैं। उसके बाद में अगर हम वेन्यू की बात करें तो चार मैचेस खेले चेपक ने, जिसमें से उन्होंने तीन जीते, एक हारी है। वहीं अगर सीएचएम की बात की जाए, इन्होंने चार खेले, दो जीते और दो हारे हैं। अब आते हैं अपने हेड टू हेड के ऊपर, तो छह मैचेस हो चुके हैं दोनों टीम्स के बीच में, जिसमें तीन चेपक ने जीते और तीन जीते इधर से मदुरई पैंथर्स ने। अब आ जाते हैं टीम के ऊपर। अब काफ़ी सारे लोगों का सवाल था, कमेंट एक मैंने पढ़ा था, बोल रहे थे कि आप ना भाई पहले ये जो वेन्यू वगैरह बता देते, वेन्यू लीडर्स वगैरह वो नहीं बता रहे थे। तो देखो टीएनपीएल में वेन्यू लीडर्स और head to head leaders available नहीं होते, इसी वजह से नहीं लिखे हुए। आपको कहीं भी ये वाले वेन्यू लीडर्स और हेड टू हेड लीडर्स देखने को नहीं मिलते, इसी वजह से मैंने मेंशन नहीं किया। बट जितना मैं बता सकता हूँ मतलब एकदम सही तरीके से कि भाई जिससे आपको टीम बनाने में आसानी हो, वो सब चीज़ें मैं आपको बता ही देता हूँ। बाकी अब अगर टीम की बात की जाए तो मैंने रखा है देखो जगदीशन को विकेट कीपर सेक्शन से, और कोई है भी नहीं लेने को। बैटर सेक्शन में संजय यादव है, हरि निशांत है, आदित्य है। अब यही तीन ऑप्शन है बस आपके पास में, और कोई ऑप्शन ही नहीं है रखने का, ठीक है। अगर तीन लेने हैं तो यही तीन लेने पड़ेंगे, अनटिल अनलेस अगर कोई और खेल जाता है तो, ठीक है। अभी का अगर देखे जाए पिछले मैच के हिसाब से तो भाई संजय यादव, हरि निशांत है, जहां पर दो रख पाओ या एक रख पाओ वहां पर आदित्य को हटा देना। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में स्वप्निल है, अपराजित है, सुंदर है, हरीश कुमार है। अब मैंने भी यहाँ से एक प्लेयर को मिस किया है, एक रिस्क मैंने यहाँ पर लिया है, वो है कौशिक का।
ठीक है। अब देखो, अब ये भी कनेक्टेड है एक तरीके से, अगर आप आदित्य को हटा पाते हो तो कौशिक रख लेना, फिर उस केस में सीधा सिंपल एकदम मैं बोलूँगा यहाँ से बनने वाला है। बाकी बॉलर सेक्शन में गुरजपनीत है, मुरुगन अश्विन है और मैंने रखा है राहिल शाह को। कैप्टन किया है अपराजीत को, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे इस वजह से। वाइस कैप्टन के लिए और कोई अच्छा ऑप्शन है नहीं एक तो इस मैच में। वाइस कैप्टन मैंने हरीश कुमार को बनाया हुआ है, बट आप ना सेफ जाने के लिए या थोड़ा सा एक कॉमन जाने के लिए राहिल शाह भी एज अ वाइस कैप्टन कर सकते हो। सर पिछले मैच में विकेट लेस थे, उससे पहले अच्छे विकेट्स निकाले इन्होंने दोनों तीनों मैचेस में, तो राहिल शाह अगर करना है तो कर लेना, ठीक है। अदरवाइज मैंने हरीश को किया है कि भाई शुरुआत में अगर ये विकेट निकाल के दे दे, क्योंकि निशांत और आदित्य की कोई बहुत ज़्यादा अच्छी पार्टनरशिप है नहीं और इनका अगर तीन और चार देखा जाए तो वो भी जल्दी आउट हो सकता है, ठीक है। तो इसी वजह से हरीश कुमार है मेरे वाइस कैप्टन। बाकी फाइनल टीम में मैं चेंजेस कर सकता हूँ तो वो मैं आपको Telegram चैनल पर बता दूंगा, ठीक है। आप वहाँ से जाके ज्वाइन कर लेना। बाकी Telegram चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में जाके आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही साथ फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आ, मतलब पिन कमेंट जो होता है कमेंट सेक्शन में जाके देखोगे, कहीं से भी आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। बाकी ऑल द बेस्ट आपको इस मैच के लिए एंड आई होप ये वाला मैच में भी ज़बरदस्त विनिंग करेंगे। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।